इस सर्कुलर को देख लीजिए जो आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। सीआईएसई ने साफ साफ कहा कि 15 से लेकर 50% तक सिलेबस के reduction ICSE class 10th and ISC class 12th में कर दिए गए हैं। अब और कितना आप चाहते हैं रिडक्शन? सीआईएसई ने साफ साफ कहा है कि इससे ज्यादा रिडक्शन सिलेबस में संभव नहीं है। हाँ, कुछ चेंजेज बोर्ड एग्जामिनेशन के क्वेश्चन पेपर में अनप्रेडिक्टेड या अनएक्सपेक्टेड हो सकते हैं और इसके कारण ये होंगे कि जिस तरह से कॉम्पिटेंसी या फिर एनालिटिकल थिंकिंग वाले क्वेश्चन को इंट्रोड्यूस किया गया है, एसर्शन एंड रीजन वाले क्वेश्चन को इंट्रोड्यूस किया गया है और उसके बाद कहा गया है कि इन क्वेश्चनों के सहारे स्टूडेंट के सही इवैल्यूएशन करने हैं, रोट लर्निंग को डिस्करेज करना है, इसलिए भी वहां पर सिलेबस में कुछ चेंजेज संभव है, वे भी कंप्यूटर, इकोनॉमिक्स, अकाउंटेंसी में लाइट हल्के से, और यह नेचर ऑफ क्वेश्चन में चेंजेज की बात सीआईएसई कर रहा है। सिलेबस में चेंजेज का मतलब नेचर ऑफ क्वेश्चन में हल्के फुल्के वेरिएशन आ सकते हैं, नहीं तो स्पेसिमेन जो क्वेश्चन पेपर 2024-25 सेशन के लिए है वे ही एज it is format के आधार पर आएंगे। अब यहां पर कहा गया है कि एकेडमिक सेशन 2022-23 की तुलना में टू एकेडमिक सेशन 2024-25 इस साल, यानी जो टेंथ के स्टूडेंट आईसीएसई दिए वे आईएससी के एग्जामिनेशन को दे रहे होंगे, उनके सिलेबस तो 50% तक English paper 1, English paper 2 में रिड्यूस किए गए, मैथ में 20 से 30% तक, आईएससी में 30% तक और आईसीएसई में 20 से 22-23% तक सिलेबस के रिडक्शन हुए हैं। इसका मतलब हो गया कि that is all. और हिस्ट्री, सिविक्स और ज्योग्राफी में 15 से 20% तक सिलेबस के रिडक्शन है। ह्यूमैनिटीज वाले सब्जेक्ट में जहां पर कि मेजर सब्जेक्ट हैं उनमें मिनिमम 10 से 15% तक सिलेबस के रिडक्शन हुए हैं। और जो माइनर पेपर है उनमें तो करीब 50 से 60% कुछ एक पेपर में है, लेकिन पूरे पेपर में नहीं है, इसलिए उसका नाम लेना संभव इस समय नहीं है। लेकिन जो रिडक्शन या रिड्यूस हो गए हैं उनके बाद से अब किसी तरह के बदलाव की गुंजाइश नहीं की जानी चाहिए, क्योंकि बहुत सारे व्हाट्सएप ग्रुप पर इंफॉर्मेशन फैल गए हैं, टेलीग्राम पर तो आप आए दिनों देखिएगा कि हॉक्स फैलते रहे हैं। और इन सब चीजों को चेक करने के बाद जो डिटेल आए हैं और मैंने आपके साथ शेयर किया, चूंकि इस समय भ्रम को दूर करना भी एक बहुत बड़ी बात है, स्टूडेंट के बीच में बार बार अलग अलग तरह के कंफ्यूजन डाल दे रहे हैं। अभी मैंने एक एक बनाया था जब स्कूल से तुरंत लौटा ही था कि शॉर्ट वीडियो है कि CISCE ने 75% अटेंडेंस में कई तरह के मतलब उसमें छूट दिए हैं कुछ स्टूडेंट्स को। अब ये छूट अलग अलग क्राइटेरिया पर है, स्कूल को सर्कुलर भेज दिए गए हैं और स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं। स्कूल से भेंट कीजिए, जानिए सारे डिटेल क्या है। CISCE ने साफ साफ कहा है कि लगभग डेली ब्रीफिंग है, मतलब 2 से 3 दिन पर एक न एक आपके जितने भी डाउट्स हैं क्लियर करने के 2025 4 के बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए जो 5 में होने हैं उसके लिए कई प्रयास किए जा रहे हैं। इसलिए इस तरह के अफवाह के दायरे में नहीं आए और जो कुछ भी जानकारी हो उसको अच्छी तरह से अपने दिमाग में बैठा ले। अभी के समय में बेस्ट 5 को लेकर भी कहा गया है कि ICSE class 10th and ISC class 12th दोनों में रिस्पेक्टिवली बोर्ड स्टूडेंट के लिए बेस्ट 5 एंड बेस्ट 4 के कंसेप्ट रहेंगे। रिजल्ट में इसका कैलकुलेशन इवैल्यूएशन इसी तरह से होगा। अगर क्लास 10th के स्टूडेंट ICSE वाले हैं 2025 के इलेवेंथ में एडमिशन लेते हैं तो, या ISC वाले हैं अन्य सारे यूनिवर्सिटी में जाते हैं तो, और साइंस स्ट्रीम के स्टूडेंट हैं और साइंस में एडमिशन लेना चाहते हैं तो उनके बेस्ट 4 के कंसेप्ट रहेंगे वहां पर, या बेस्ट 3 वे अडॉप्ट कर लें, फिर भी उनके इंटरेस्ट तो वहां पर होंगे ही। तो इन सब बातों का ये मकसद है कि आप बेजा डाउट में न आए, तो बने रहे। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब करना याद रखिए।